हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे HTTP update method in our React full stack application. जी हाँ गाइस, तो आज फाइनली हमारा लास्ट वीडियो होने जा रहा है हमारे इस, अ, React full stack with Axios वाले एप्लीकेशन का। ठीक है, अभी तक हमने HTTP GET method हमने देख ली है, POST method एंड then देख ली है हमने डिलीट मेथड। बट अपडेट का मैंने इवन कल की वीडियो में हमारा पार्ट वन था अपडेट का, उसमें मैंने अभी तक आपको बताया नहीं। बट आज के वीडियो में फाइनली अपडेट के लिए हम हमारा जो पुट या पैच दोनों में से कोई एक यूज़ करने वाले हैं। बिलीव मी, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत कुछ आपको मतलब मज़ा आ जाएगा। सो कल का वीडियो चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कीजिएगा। अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक्चुअल में होना ये है कि जब भी मैं Edit पे क्लिक करूँगा, ठीक है, सो, आ, एक सेकेंड, ये यहाँ पे आ गया है। मैं अब गाइस Edit पे जब मुझे क्लिक करना होता है तो मैं क्या करता हूँ, थापा टेस्ट एंड Edit पे क्लिक करता हूँ तो वो डेटा Edit हो जाता है। ये मुझे चाहिए। बट अभी फिलहाल हमारे केस में वो इतना रहा है कि अगर मुझे Edit पे क्लिक करना है तो हमने इतना तो भी कर लिया कि वो जो डेटा है ना मेरे इनपुट फील्ड में आ जाता है। तो सबसे पहले मुझे मेरा ये जो बटन है उसको कन्वर्ट करना होगा फ्रॉम Edit टू पोस्ट और फ्रॉम पोस्ट टू Edit. समझ रहे हो, Edit या तो Add, Add या तो Edit. तो वो अब मैं कैसे कर सकता हूँ, सबसे पहले मेरा काम होगा, क्योंकि इसी के ऊपर ही डिपेंड होगा कि मुझे पोस्ट करना है या अपडेट करना है। मतलब डेटा या तो Add करना है या तो अपडेट करना है। ठीक है, तो देखो मैं आ, चलता हूँ over here and I guess मैंने इसको ओपन कर दी क्या या। तो गाइस अगर आप MySQL के ऊपर वीडियो देखना चाहते हो तो let me know in the comment section. मैं पिछले दो महीने से इस पर मैं वर्क कर रहा हूँ। ठीक है, तो if you want world best MySQL course let me know in the comment section. Alright, so ध्यान से देखना, सबसे पहले ये मेरा update data API है। जब भी Edit बटन पे कोई क्लिक करता है वो उस डेटा के बेस पे ही मैं मेरे टाइटल को भी कर रहा हूँ, राइट। अब यहाँ पे मैं एक और तरीका कर सकता हूँ, ठीक है, देखो कैसे। मैं ठीक यूज इफेक्ट से ऊपर यहाँ पे मैं एक वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ, लेट इज एम्प्टी करके। ठीक है, अब देखो ये जो मेरा update data API dot length G T H है ना, if it is triple equal to null या एम्प्टी या लेंथ, तो चलो न्यूमेरिक आएगा ना जीरो। तो मैं अगर ये करूँ तो मैं ये नहीं कर सकता। एंड आई होप, मैं आशा करता हूँ कि आपको एटलीस्ट इतना तो आइडिया है कि जब भी आप ऑब्जेक्ट के साथ खेल रहे हो एंड अगर आपको उसका लेंथ फाइंड आउट करना है तो आप नहीं कर सकते, बस खत्म। अब क्यों नहीं कर सकते, उसके पीछे का क्या रीजन है, for that I highly recommend to check out my world best JavaScript course. Part one बारह घंटा, पार्ट टू बारह घंटा, पार्ट थ्री में मैंने कंप्लीट ई कॉमर्स वेबसाइट बताया पाँच घंटे में। तो इससे मुझे भाई बाईस बाईस तेईस घंटे का कौन आप फ्री में वीडियो डालेगा बताओ। मैंने करके बताया विथ फुल एनिमेशन, बहुत सारे मिनी प्रोजेक्ट, बहुत कुछ है। आई हाईली रिकमेंड इसको चेकआउट जरूर कीजिएगा।
ऑब्जेक्ट आपको सेकंड पार्ट में मिल जाएगा, वहाँ पे आपको आइडिया आएगा, ठीक है। ये मैं नहीं कर सकता। So what I will do, we have one method of object dot, इसका एक मेथड है कीज करके, एंड इसके अंदर मेरा ये जो है उसको मैं पास कर दे रहा हूँ। तो कीज आई होप आपको मालूम है, like this is your key and this will be your value, key value pair हम इस तरीके से बोलते हैं, ओ बी जे इक्वल टू ये, ठीक है। मैं एंटर हिट कर रहा हूँ, ठीक है। अब we have a object, not ये वाला ऑब्जेक्ट, फुल वाला ऑब्जेक्ट, अरे सो लिखना पड़ेगा डॉट कीज, एंड ये जो ऑबीजे जो है मैं पास कर दे रहा हूँ, ये देखो। तो आपने देखा ना गाइस क्या हुआ यहाँ पे कि अगर आप लिखते हो तो टाइटल एंड देन बॉडी में जो है वो आपको मिलता है, ऑब्जेक्ट डॉट वैल्यूज लिखते तो वैल्यू जो है वो मिलता है आपको एरे में। फिलहाल अभी आप सोच रहे होंगे अरे इससे तो ये लेंथ कभी जीरो होगा ही नहीं, बट इन रियलिटी मैं इसको थोड़ी चेक कर रहा हूँ, मैं तो चेक कर रहा हूँ मेरे update data API को। एंड मेरा update data API अगर आप रियलिटी में देखोगे वो सिर्फ एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट है, वो सिर्फ एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट है ये update data API. ये तभी अपडेट होगा जब कोई Edit बटन पे क्लिक करेगा, तभी होगा ये कि वो जो करंट एलिमेंट है ये उस पर ऐड हो जाएगा, मतलब तब वो एम्प्टी नहीं रहेगा। मतलब जब तक कोई Edit बटन पे क्लिक नहीं करता है मेरा ये जो update data API है ये टोटल एम्प्टी रहने वाला है, टोटल एम्प्टी। टोटल एम्प्टी से मेरा मतलब कॉन्स्ट फिर से ओ बी जे वन इस तरीके से टोटल एम्प्टी। अब ऑब्जेक्ट में यहाँ पे चाहूँ तो नॉर्मल ये कर सकता हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पे ओ बी जे वन कर देता हूँ, एंटर हिट करता हूँ, सी अब मुझे क्या मिल रहा है, एक एम्प्टी एरे, राइट। अब एम्प्टी एरे डॉट लेंथ करूँगा तो जीरो मिलने वाला है, ठीक है। तो ये इस तरीके से काम कर रहा है। आई होप आप, आप समझ गए। तो छोटी छोटी चीज़ों में भी बहुत सारी चीज़ें हैं। सो अब इस वेरिएबल को लेके मैं क्या करूँगा, बॉटम पे आऊँगा, क्योंकि बटन तो हमारे पास एक ही है, इसी बटन को ही मुझे इधर ऐड और Edit पे कन्वर्ट करना है। सो ध्यान से देखो, so let's go with constant variable, ठीक है। अगर वो एम्प्टी रहेगा तो यहाँ पे लिख दो ऐड, अगर वो एम्प्टी नहीं है मतलब कर दो Edit, ख़त्म। अब यही सेम पीस ऑफ कोड को कॉपी करना है एंड यहाँ पे वैल्यू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उस पर भी पेस्ट कर देना है एंड डबल डबल नहीं चाहिए इस तरीके से। This is it. And guys I just realised मैं भी थोड़ा बेवकूफ़ हूँ, क्योंकि हम तो ऑलरेडी किसके अंदर है, अब आई मीन जावास्क्रिप्ट की दुनिया के अंदर है, तो मैं क्यों इतना मेहनत कर रहा हूँ, समझ रहे हो। मैं भूल ही गया था कि हम जावास्क्रिप्ट की दुनिया के अंदर है। सो इसकी कोई नीड नहीं, हम डायरेक्टली इस तरीके से लिख सकते हैं। ये आपका कमेंट है, इसको हटा दीजिए। So now we have a value attribute जो बहुत इंपॉर्टेंट है।
बटन की वैल्यू के बेस पे ही हम ये मेक श्योर करने वाले कि यूज़र को ऐड करना है या अपडेट करना है। एंड ये तो चलो नॉर्मल दिखाते हैं हम। अब इतना भी अगर मैं करता हूँ, रिफ्रेश कर रहा हूँ, ये अपना है, ठीक है, सॉरी ये अपना नहीं है, ये अपना है, ठीक है। अब अगर मैं Edit पे क्लिक करता हूँ, ये ऐड है ना, द मोमेंट इस पर क्लिक की, बूम गाइस सी, ये देखो ध्यान से देखो, अब ऐड वाला आपका Edit हो गया है, ठीक है। मतलब अब हमें ये पता चल गया कि हमें अपडेट करना है। अब ध्यान से देखना, जब भी कोई फॉर्म को करता है सबमिट, या जब भी कोई फॉर्म को करता है हैंडल फॉर्म सबमिट, है ना, यहाँ पे आप ध्यान से देखना मैं क्या करने वाला हूँ। If all right all right all right, एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट, आपको पता कैसे चलेगा <laughs> कि आपका ये जो फॉर्म है उसमें एक बटन है तो एंड उस बटन की वैल्यू ऐड है या Edit है, वो कैसे पता चलेगा? देखो आप यूज रेफ एंड चीज़ें हैं, लेकिन मेरे पास एक कोड है, हाँ मैंने ये ऑनलाइन फाइंड आउट किया। तो आ, मतलब ये होता है समटाइम्स जब आप इतना काम करते हो तो आपको मालूम है कि कुछ पीस ऑफ कोड है कॉपी पेस्ट करने वाला काम, ये इस तरीके से मैंने क्या लिखा, ई बेसिकली ये ऑब्जेक्ट, इवेंट ऑब्जेक्ट तो हमें मिलता ही हमें मालूम है, उसमें ना ये native event dot submitter dot value अगर आप पास करते हो ना, तो जिस फॉर्म के साथ आप काम कर रहे हो उस फॉर्म की ये जो वैल्यू है वो क्या है करंट, इधर ऐड है या Edit है, क्योंकि एट अ टाइम आपके आ, जो यूज़र इंटरफेस है उस पर या तो ऐड या Edit ही होता है। तो ये मुझे एक्शन मिल गया। अब मैं क्या करूँगा, अगर आपका ये action if action is triple equal to we have a add right, अगर ये होता है तो ये वाला जो फंक्शन है इसको कॉल करना, इफ एल्स इफ कर दो ना, एल्स इफ है ना, यहाँ पे अगर ये जो एक्शन है if it is triple equal to edit होता है ये, तब हम update post डेटा, चलो ये कर देते हैं, ठीक है। एंड कहीं ना कहीं मैच तो नहीं कर रहा किसी से, नहीं नहीं कर रहा। आई होप आपको पता चल गया हमने कितनी ईजीली अब ये फाइंड आउट की कि यूज़र का करंट बटन की वैल्यू क्या है हमारा इनपुट फील्ड में, उसके बेस पे अगर वो ऐड रहा तो हमें ऐड करना है, ठीक है। ये तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे कर ही दिया है, देखो ना ऐड वाला। एंड अगर ऐड नहीं है तो मुझे अपडेट करना है, ये अब मैं यहाँ पे करने जा रहा हूँ, ठीक है। इस तरीके से आइडिया, आई होप आपको पता चल गया ट्रिक कैसे काम करता है ये। अब गाइस हम इसको करते हैं डिफाइंड, ठीक है। सो कॉन्स्ट, ऑल राइट। अब एक चीज़ मैं आपको ये बताना चाहूँगा, अगेन अगर मैं अपडेट करना चाहूँ तो ईजिली मैं अपडेट कर सकता हूँ एंड ये मेरा अपडेट हो भी जाएगा। But the main thing is इसको मैं अपडेट करके क्या ही उखाड़ लूँगा, क्योंकि भले ही चलो मैं अपने यहाँ पे इसको अपडेट कर दूँ, बट मेरा जो एक्चुअल एपीआई है जहाँ से मैं डेटा गेट कर रहा हूँ उसको तो कुछ हुआ भी नहीं है अभी तक, वो तो अपडेट नहीं हुआ। एंड अगर वो अपडेट नहीं होगा, एंड लेट्स इमेजिन एक लाख से ज़्यादा लोग इस एपीआई पे काम कर रहे हैं एंड बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है जो आपने पुट पुश किया, बट बाद में आपने ये देखा अरे मैंने तो सिर्फ अपने सिस्टम पे ही उसको अपडेट की, एक्चुअल एपीआई में तो अभी भी पुराना डेटा ही है, तो बाकी एक लाख जो लोग जो यूज़ करें उनको तो गलत चला जाएगा, समझ रहे हो ना। डेट्स वाई अब जैसे ही आप इस फंक्शन तक पहुंच गए, अब आपको दिमाग लगा के ये सोचना है कि मैं पहले एपीआई में कैसे इसको अपडेट करूं, उसके बाद उसके बेस पे मैं कैसे यहाँ पे अपडेट करूं, ठीक है, ध्यान से देखना। अब अगर आपको एपीआई पे अपडेट करना है तो वो तो इतनी कोई बड़ी बात है नहीं, क्योंकि यहाँ तो इन्होंने बोल दिया सिंपल सा पुट एंड देन पैच। अगर आप देखोगे forward slash post forward slash post normal, उसके बाद आपको एक यूनिक डेटा वहाँ पे पास करना है जो आपको अपडेट करवाना है, ठीक है। सो कैसे होगा देखिए। सो गाइस चलते हम हमारे एपीआई वाले पार्ट पे। मैं यहाँ पे पुट यूज़ कर रहा हूँ, इट मीन्स मैं कंप्लीट सबको डिलीट आई मीन हटा के अपडेट करना चाहता हूँ नया, ठीक है। And if you want more about put versus patch let me know in the comment section. अब यहाँ पे एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको समझना पड़ेगा फर्स्ट टाइम के लिए, कॉन्स्ट, ठीक है। अब ध्यान से देखना मैं क्या बोलने जा रहा हूँ। मैं अब ये एज्यूम कर रहा हूँ कि हमें एक यूनिक आईडी मिलेगा, जिसके चलते मुझे ये पता चलेगा कि मुझे किस पर्टिकुलर पोस्ट को अपडेट करना है based on that ID. And उसके बाद मुझे एक एक्चुअल पोस्ट मिलेगा, एक एक्चुअल डेटा मिलेगा, जिससे मुझे ये पता चलेगा कि इस पर्टिकुलर आईडी में पुराने डेटा को हटा के ये जो नया डेटा है वो ऐड करना है, समझ रहे हो। तो एक ID to find out and then ये पोस्ट, जिससे वो ये बेसिकली नया पोस्ट जो आप मुझे अपडेट करना है, ये मेक श्योर करना है कि आपको ये इस तरीके से ही लिखना है। Then we need to return API dot, अब इधर पैच और पुट आप यूज़ कर सकते हो, you can go and try both and let me know in the comment section कैसा लगा। अब तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, फॉरवर्ड स्लैश पोस्ट ये तो चाहिए ही चाहिए, लेकिन साथ ही साथ हमें एक और डायनामिक वैल्यू यहाँ पे पास करना है, दैट इज़ योर आईडी, कि मुझे किस पोस्ट को अपडेट करना है। एंड मैं आशा करता हूँ कि इस रूट को देख के आपको कुछ ना कुछ आपका पास्ट मेमोरी अपडेट हो रहा होगा, राइट। <laughs> मतलब अगर आपको याद हो तो जब हम डिलीट कर रहे थे पोस्ट में, तब हमें क्या करना था, एक पोस्ट को डिलीट करना था, लेकिन हमारे एपीआई को कैसे पता कि किस पोस्ट को डिलीट करना है, तो मैंने बोला भाई ये पोस्ट तो है ही, उसमें ये आईडी जो भी होगा आप उसको डिलीट कीजिए, राइट। तो ये हम हमारा रूट ऐसा बना। सेम यहाँ पे भी वही, अब आपको अपडेट करना है, वो बोलेगा ठीक है सौ पोस्ट है, किस पोस्ट को अपडेट करना है, मैंने लेट से सेकंड को क्लिक की तो वैल्यू यहाँ पे चला जाएगा सेकंड। अब उनको पता चल गया अच्छा सेकंड नंबर के पोस्ट को मुझे डिलीट कर आई मीन अपडेट करना है, बट किस डेटा से अपडेट करना है वो भी तो देना पड़ेगा ना। सो कॉमा ये जो पोस्ट है मैंने पास कर दी, ठीक है। आई होप इतना पता चल गया। अब इसको आपको गेट करना है, फॉर्म पे आइए इस जगह पे, अब ये वो एक्चुअल एपीआई वाला फंक्शन है जो आप कॉल कर रहे हो। सो, यहाँ पे मैं आता हूँ। सबसे पहले हमें क्या पास करना है कि किस पोस्ट को अपडेट करना है एंड वो डेटा मुझे कहाँ से मिलेगा, यूनिक आईडी ऑब्वियसली मुझे मिलेगा यहाँ से, ये जो मेरा update data आईपी है। क्यों? क्योंकि जब भी कोई, आ, जब भी कोई इस पर क्लिक कर रहा है Edit करने के लिए तो करंट एलिमेंट में पास कर रहा हूँ। करंट एलिमेंट में सेट update data API की मदद से मैं मेरे इस स्टेट वेरिएबल को update data API जो कि मेरा स्टेट वेरिएबल है उसको मैंने अपडेट कर दी। इसमें मेरा सारा डेटा है एंड इस डेटा के अंदर वी हैव आईडी ऑल्सो, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलूँगा, लेट्स गो ओवर हियर इस जगह पे एंड मैं वो पास कर रहा हूँ dot we have a ID and second मुझे वो डेटा पास करना है जिसको मुझे अपडेट करना है। एंड इफ यू रिमेंबर कल की वीडियो में ही यूज इफेक्ट की मदद से अगर वो डेटा प्रेजेंट है तो मेरा जो ये एक्चुअल सेट डेटा है, सेट एड डेटा, उसको मैंने अपडेट कर दी थी। इट मीन्स मेरा अपडेटेड डेटा है ये add data. Okay, so add post या ओवर हियर इस जगह पे, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो पार्ट है मैंने यहाँ पे पास कर दी। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, we need to make this async await. क्यों? क्योंकि अब ये जो एपीआई ये प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है। मतलब मैंने बोला इस पर्टिकुलर पोस्ट नंबर के जो भी पोस्ट होगा उसको आप इस डेटा से ऐड कर दीजिएगा, तो वो कर रहा है, लेकिन थोड़ा सा वेट लगेगा, तो we need to wait. And जब वो अपडेट कर देता है हमारे एक्चुअल एपीआई को, तब हमें वो रेस्पॉन्स देता है जिसको मैं रेस्पॉन्स आर ई एस वाले कांस्टेंट वेरिएबल पे अपडेट करना चाहूँगा। मैं अब यहाँ पे चलूँगा और मैं आपको दिखाता हूँ कि हमें क्या मिल रहा है रेस्पॉन्स में, ठीक है। इसको एक बार रिफ्रेश कर देते हैं। यहाँ पे मैं चलता हूँ इंस्पेक्ट पे, let's go with our network tab. मैं सेकंड वाले को क्लिक कर रहा हूँ, मैं थापा लिख देता हूँ एंड यहाँ पे टेस्ट अपडेटेड लिख देता हूँ, ठीक है। एंड मैं Edit पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे देखिए अनडिफाइंड दिखा रहा है एंड मुझे 500 मुझे एरर आ रहा है, ठीक है। बाय द वे क्यों आया देखे तो, हालांकि पेलोड मिल रहा है प्रीव्यू में, आईडी ओके, यहाँ पे कुछ तो भी प्रॉब्लम हो रहा है। अपडेट डेटा, ये अपडेट डेटा क्या है? ओ sorry, it's your update data API, update data API, ठीक है। अब यहाँ पे हम चलते हैं इस जगह पे, इसको मैं एक बार रिफ्रेश, देखो कितने अच्छे तरीके से बता भी रहा था हमें, एरर भी आ गया था वहाँ पे। मैं फिर से रिफ्रेश करता हूँ, इसलिए गाइस ये नेटवर्क टैब इंपॉर्टेंट है, आपको चीज़ें पता चलती हैं यहाँ पे। सो गाइस मैं वापस क्लियर कर रहा हूँ, सेकंड वाले को मैं Edit पे क्लिक करता हूँ, इस पर मैं लिख देता हूँ थापा टेस्ट अगेन अपडेट लिख देता हूँ एंड मैं Edit पे क्लिक करता हूँ। सो टू दिखाई दे रहा है एंड बूम गाइस सी, ये देखो सब कुछ यहाँ पे बराबर है। मैं इस पर क्लिक करूँगा, ध्यान से देखो हेडर्स पे देखो आपका देखो रिक्वेस्ट का मेथड पुट, ये रिक्वेस्ट यूआरएल देखो ये आपका बेस यूआरएल है and post hyphen two, post hyphen two मतलब सेकंड नंबर के पोस्ट को आपको अपडेट करना है। एंड पेलोड में हमने जो डेटा पास की थी, रेस्पॉन्स में मुझे जो डेटा मिल रहा है सब है यहाँ पे, मतलब रेस्पॉन्स में मुझे इतना डेटा आ रहा है ना। तो देखो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं चलूँगा, ठीक है। एंड बाय द वे जब हम इतना कर ही रहे, so let's go with try and then catch.
ठीक है, ऑलराइट। अब यहाँ पे अब ध्यान से देखो कि मुझे उस पर्टिकुलर पार्ट को अपडेट करना है, कैसे कर सकता हूँ। मेरा जो एक्चुअल डेटा है वो ये है, सेट डेटा, डेटा के अंदर सारा डेटा है, राइट। सेट डेटा को मैं कॉपी कर रहा हूँ जिसके अंदर पूरा वो सौ के सौ डेटा थे हमारे। मुझे क्या करना होगा, ध्यान से देखिए, मैं मेरे जो सौ डेटा है उसको मैं लूप चलाऊंगा, ठीक है। कैसे बोलने से, द मोमेंट आप इस तरीके से प्रीवियस लिखते हो तो होगा ये कि अब यहाँ पे अगर मैं कंसोल डॉट लॉग एंड अगर मैं प्रीवियस लिख दूँ, रिफ्रेश कर रहा हूँ, इनको मैं हटा रहा हूँ, मैंने Edit पे क्लिक की, कुछ भी उल्टा फुल्टा लिख के अब मैं Edit पे क्लिक कर रहा हूँ तो मुझे कंसोल डॉट लॉग में क्या मिलता है आप ध्यान से देखना, ठीक है। सो ये देखो कंसोल डॉट लॉग अगर मैं आपको बताऊँ fifty two, so it's a fifty two, fifty two में अगर आप देखोगे मुझे पूरे सौ के सौ डेटा मुझे मिल रहा है, पूरे सौ के सौ डेटा मुझे यहाँ पे मिल रहा है। तो मैं क्या करूँगा, अब द मोमेंट मैं इसके डेटा को अपडेट करता हूँ हमारा एक्चुअल डेटा अपडेट हो जाता है, राइट। तो मैं क्या करना है आप देखना, मैं रिटर्न प्रीवियस का ही मैं लूप चलाऊंगा, मैं ये बोलूँगा भाई वन बाय वन हमें यहाँ पे भी करंट एलिमेंट मिलेगा। अब ध्यान से देखना, रिटर्न मेरा जो भी करंट एलिमेंट डॉट आईडी अगर वो ट्रिपल इक्वल टू हो जाता है, जो भी रेस्पॉन्स मिला उसकी आईडी से, जो भी रेस्पॉन्स मिला उसकी आईडी से, तब इतने सारे सौ में से जिसका ये मैच कर गया सिर्फ उसी का ही डेटा मुझे अपडेट करना है with this part, else keep that current element as it is. I hope आप समझ गए होंगे मैंने क्यों डेटा लिखा है, क्योंकि हमें डेटा मिलता है रेस्पॉन्स में। देखो ना, रेस्पॉन्स में हमें इतने सारे डेटा मिल रहे होते हैं, ठीक है। ये बाय डिफॉल्ट आप समझ जाओ कि डेटा में हमें मिलता है डेटा, आप इतना समझ जाइए। तो ये आई होप पता चल गया होगा। अब इससे मैं क्या कर रहा था, मेरे जितने भी सौ के सौ डेटा थे मैंने लाइक प्रीवियस के अंदर हमें मिल ही रहा था, रिटर्न मैप मेथड लगाया, करंट एलिमेंट जो भी सौ में से मैच कर गया हमारे इस आईडी से, सौ में से कोई ना कोई एक तो मैच करेगा ही ना, जो भी मैच हुआ सिर्फ उसका डेटा जो एक्चुअल मेरा डेटा जो मैं चाहता हूँ वो कर, उसको अपडेट कर दो, बाकी 99 को एज इट इज जो है सो रहने दो। हो गया ना अपडेट, और क्या चाहिए, ठीक है। सॉरी नॉट ओवर here, यहाँ पे चलता हूँ, Edit थापा टेस्ट एंड मैं Edit पे क्लिक करता हूँ। सो थ्री टू वन एंड कुछ भी नहीं हुआ। लेट चेक इट आउट क्यों हुआ ऐसा। कंसोल ऑब्जेक्ट, देखो ना डेटा, अब आपको पता चल रहा होगा क्यों मैंने वो किया था। देखो डेटा में हमें मिलता है रेस्पॉन्स डॉट डेटा में, इस जगह पे कुछ तो भी प्रॉब्लम हो रहा है। सेट डेटा प्रीवियस, प्रीवियस को लूप लगाया, current element dot I D and response, ओके, कहीं ना कहीं रिस्पॉन्स डॉट आई डी, एक काम करते हैं ना, ये जो आईडी है, क्योंकि आईडी तो मेरा एक्चुअल जिसको यूजर ने क्लिक किया वो तो मुझे मिल ही रहा है ना, ये, ये है ना आईडी, कहीं ना कहीं इसको करके देखते हैं एक बार, ठीक है। एंड रिस्पॉन्स डॉट डेटा तो बाय डिफॉल्ट Axios का डेटा डॉट डेटा में ही आता है, तो उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। टाइटल एंड वो ऑटोमेटिक वहाँ पे चला जाएगा, ठीक है। एंड आ, लगे तो एक और चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हो, दो कि इतना कोई वो नहीं है, बट हम एक जस्ट कंडीशन ऐड करें कि हाँ अगर सब बराबर होता है तो आप ये कर देना, कुछ इस तरीके से, ठीक है। बस मैंने एक ये अपडेट किया है क्योंकि आईडी तो मेरे पास यहाँ था ही, कहीं ना कहीं मुझे वो रेस्पॉन्स का आईडी में पंगा लग रहा है थोड़ा सा। इसको हटाता हूँ, सेकंड वाले को क्लिक किए, टेस्ट थापा। अब मैं Edit पे क्लिक करने जा रहा हूँ। So three two one and boom guys, ये देखो हो गया, मेरा काम हो गया। Payload, we have title and then body, preview. हालांकि प्रीव्यू में आईडी तो था ही, रेस्पॉन्स में भी था आईडी, but it's fine. Console पे क्या है, we have a data. Okay, see this is the data I am getting from forty nine, forty nine, forty nine. Okay, ये जो रेस्पॉन्स है, दो रेस्पॉन्स में ID, okay it's response dot data, response में मुझे ये सब कुछ आ रहा है एंड मैंने रेस्पॉन्स डॉट आई डी लिखा था, but in reality response dot data dot I D इस तरीके से मुझे लिखना था, response dot data dot I D. फिलहाल डेटा में बॉडी भी है, टाइटल भी है, आईडी भी है। तो मतलब ये कि अगर response dot data dot I D भी अगर मैं कर देता तो भी मेरा ये काम करता। इस फिर से यहाँ पे, हाँ, and by the way guys, ये रियल एपीआई के साथ हम काम कर रहे हैं एंड हमारे पास पावर नहीं है कि रियल एपीआई को हम चेंज कर दे, तो इसलिए वो फर्स्ट टाइम तो अपडेट होगा बट रिफ्रेश करते ही चला जाएगा। टेस्ट थापा, अब ध्यान से देखना, Edit पे क्लिक कर रहा हूँ and boom guys, see this is it, यही मैं दिखाना चाह रहा था। सो डेटा तो था, हेडर्स है, रिक्वेस्ट है, सब कुछ है, ये हो गया। बट नाउ दो तीन चीज़ें हैं जो आपको मेक श्योर करना है, एंड दैट इज़ कि वंस जब आप ये कर देते हो तो अभी भी आपका ये बटन Edit फेज पे ही है, राइट, जबकि अब तो ये नॉर्मल पोस्ट हो जाना चाहिए था। एंड सेकंड, ये जो दो डेटा है अभी भी वो एज इट इज़ पड़े हुए हैं। तो सबसे पहले वो दो डेटा को तो हम बहुत ईजिली खाली कर सकते हैं with the help of this particular code जो हमने पोस्ट के दिन देख लिया था। अगर ये सक्सेस हुआ, इस होने के बाद अब ये कर दीजिए, आप इसको भी हटाओ, ठीक है। इतना भी अगर आप कर दोगे, है ना, मैं यहाँ पे चलता हूँ, Edit, कुछ भी उल्टा पुल्टा लिख के छोड़ा, ये देखो एटलीस्ट ये दोनों तो भी एम्प्टी हो गए, बट ये Edit अभी भी वहाँ पे Edit ही है, ना कि Add है। तो मैं क्या करूँगा, ये क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे कंडीशन है, अगर वो एम्प्टी होता है तो Add वाला बटन दिखाना, नहीं होता है तो Edit. बट जब मैंने यहाँ पे Edit कर चुका है तब तो ये एम्प्टी हो जाना चाहिए था, बट ये एम्प्टी नहीं हुआ। उसके पीछे का रीज़न बहुत है, बट मैं एक सिंपल सा लॉजिक बताता हूँ। कभी भी अगर आप, आपको उसको अगर एम्प्टी करना है तो क्या करेंगे हम, स्टेट वेरिएबल को कभी भी चेंज करना है तो ऑलवेज उसका जो अपडेटेड फंक्शन है उसको चेंज करना होगा, उसको अपडेट करना होगा। So that's the reason why क्यों मैंने ये जो इस update data API का अप-, आ, जो अपडेटेड फंक्शन है इसको मैंने गेट किया था। अब यहाँ पे ठीक इसके नीचे मैं आऊँगा and boom guys this is it, ख़त्म। सॉरी गाइस यहाँ पे मुझे नहीं करना है, इसके नीचे मुझे जाके करना है। तो पहले तो एम्प्टी कर दो एंड दूसरा उसको टोटली मैंने एम्प्टी कर दी, खाली टाइटल एंड बॉडी लिख के नहीं छोड़ा क्योंकि इसको मुझे एम्प्टी करना है उसके बेस पे ही। तो इज एम्प्टी रहा तो ऐड एंड उसके बेस पे ही तो ये पर्टिकुलर कोड चालू है। बस इतना अगर आप मैं कर दूंगा तो मेरे सारे परेशानी दूर। थापा हैप्पी, क्योंकि इतना हमने किया। तो अब मैं अगर Edit पे क्लिक करता हूँ and boom guys see this is it, खत्म, मेरा काम हो गया। So now we have this particular code, दोनों फील्ड एम्प्टी हो गए, एडिट्स का वो ऐड हो गया है, ये भी मेरा अपडेट हो गया है। अब अगर मैं यहाँ पे थापा, आ, पोस्ट Edit अगर मैं लिखता हूँ एंड ऐड पे क्लिक करता हूँ तो सब अपनी जगह है एंड एट द बॉटम पे मैं चलूँगा। So we have edit our new post over here. तो मतलब पोस्ट भी हो गया, Edit भी हो गया, तो दोनों काम हम एक साथ कर रहे हैं। एंड अगर मुझे किसी को डिलीट करना रहा तो लेट्स से इसको मैं अगर डिलीट करता हूँ तो ये डिलीट भी हो रहा। अब ये जो मेरा सेकंड था वो फर्स्ट पे आ गया and read and and read तो हम कर ही रहे। सो गाइस हमने देखा H T T P get method, post method, delete method and PUT method. तो ये पूरे के पूरे CRUD ऑपरेशन मैंने आपको करके बताए एंड मैंने दिखाया कि रियलिटी में प्रोफेशनल्स कैसे काम करते हैं एंड किस तरीके का ये रूट बनता है बेस यूआरएल Axios की मदद से। एल्स अभी तक आपने खाली फैच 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 खेला होगा, बट इन रियलिटी कैसे ये आपका काम कर रहा है। एंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जब आप रूट डिफाइन करते हो for each particular H T T P method, तो उसको भी आपको मन में बेसिकली अपने दिमाग में ध्यान में रख के काम करना होगा। सो गाइस सोर्स कोड बिल्कुल फ्री में मैं आपको नीचे प्रोवाइड करा दूंगा। सो गाइस सोर्स कोड तो आपको मिल जाएगा, लेकिन गाइस अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो प्लीज़ आप मेरे इस, आ, पूरे यूट्यूब करियर में मैंने जितने भी वीडियोस बनाए सारे project H T M L, C S S, JavaScript, आपका React, Node, Express, MongoDB, MySQL, PHP, dynamic website, MERN stack website, ना जाने कितने वेबसाइट, सारे के सारे सोर्स कोड बिल्कुल फ्री में, फ्री तो नहीं बोलूँगा, सिर्फ और सिर्फ टू फोर्टी नाइन रुपीज़। आपको एक सबवे में एक बर्गर नहीं मिलने वाला टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में। मेरी पूरी यूट्यूब सात साल का मैं सब कुछ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, मतलब जितना आप दे रहे हो मुझे उससे लाखों हज़ारों गुना मैं आपको दे रहा हूँ, बट इट जस्ट सपोर्ट के लिए है, है ना। आपको खाली हाथ नहीं जाने देना चाहता, तो इफ़ यू वांट आप इसको प्लीज़ बाय कीजिएगा, मेरी बहुत हेल्प हो जाएगी। एंड इस वीडियो का सोर्स कोड तो फ्री है, आप वो लेके भी जा सकते हो अगर आप, it's totally up to you. I know आज के टाइम में लोग सोर्स कोड लेके निकल लेते, बट अगर अप्रिशिएट करना हो तो वो कर सकते हो। अगर वीडियो को बेसिकली लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, वो तो कर सकते हो, एक रुपया नहीं जाएगा, एक पैसा नहीं जाएगा, ठीक है।
बट प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, हम बहुत करीब है सेवन लाख सब्सक्राइबर के। एंड अब हम हमारा जो मेगा प्रोजेक्ट है वो देखेंगे। एंड वो मैं नहीं चाहता कि आप मिस करें सो दैट्स वाई सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलता हूँ कल के वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.